एक गाँव में दो दोस्त रहते थे। एक का नाम मोहन और दूसरे का नाम सोहन था। दोनों में बहुत ही गहरी मित्रता थी। मोहन एक धार्मिक व्यक्ति था। वह हमेशा भगवान की भक्ति में लीन रहता था, जबकि सोहन बहुत ज़्यादा मेहनती था। एक बार दोनों ने एक बीघा ज़मीन लेकर उसमें फसल उगाने के बारे में सोचा, जिसके बाद वह एक अच्छा सा घर बनाना चाहते थे। इसके बाद दोनों दोस्तों ने खेत खरीद लिया। सोहन दिन रात खेत में मेहनत करता था और मोहन मंदिर में बैठकर फसल अच्छी होने के लिए भगवान से प्रार्थना किया करता था। इसी तरह से समय बीतता गया और कुछ दिन बाद फसल पक गई। फसल पकने के बाद उसकी कटाई करके उसे बाज़ार में जाकर बेच दिया गया। इसके बाद उन्हें अच्छा पैसा मिल गया। इस पर सोहन ने कहा कि इसमें से मेरा ज़्यादा हिस्सा है, क्योंकि मैंने दिन रात एक करके खेत को खाद पानी देकर फसल उगाया है। लेकिन यह बात सुनकर मोहन गुस्सा हो जाता है और कहने लगता है कि धन का ज़्यादा हिस्सा मुझे मिलना चाहिए, क्योंकि मैंने अपने खेत में अच्छी फसल होने के लिए भगवान से प्रार्थना किया है और जब तक भगवान की मर्ज़ी नहीं होती तब तक कोई भी कुछ नहीं कर सकता। दोनों इसी बात को लेकर लड़ने लगे। अब यह बात गाँव के मुखिया तक पहुँच गई। गाँव के मुखिया ने सारी बात सुनने के बाद एक फैसला किया। मुखिया ने दोनों दोस्तों को चावल की एक एक बोरी दी, जिसमें चावल के बीच छोटे छोटे कंकड़ मिले हुए थे। मुखिया ने कहा, इस चावल की बोरी को घर ले जाओ और इसमें से सुबह तक चावल और कंकड़ अलग अलग करके लेकर आओ, फिर मैं सुबह फैसला करूँगा कि फसल का ज़्यादा धन किसको मिलना चाहिए। दोनों अपनी अपनी चावल की बोरी लेकर घर चले गए। सोहन अपने चावल की बोरी को खोलकर उसमें से कंकड़ अलग करने में लग गया। मोहन अपनी चावल की बोरी को लेकर मंदिर में चला गया और भगवान से चावल से कंकड़ को अलग करने के लिए प्रार्थना करने लगा। बोले, हे भगवान, मेरे चावल से कंकड़ अलग कर दो। दोनों अगली सुबह मुखिया के पास पहुँचे। सोहन ने तो पूरी रात जागकर चावलों से एक एक कंकड़ सारे अलग कर दिए थे। इस पर मुखिया बहुत खुश हुआ और मोहन ने अपनी बोरी मंदिर से ले जाकर ऐसे ही मुखिया के सामने रख दी और मुखिया से बोला, आप बोरी को खोलकर देख लीजिए, मुझे भगवान पर पूरा विश्वास है कि इस चावल की बोरी से सारे कंकड़ निकल चुके होंगे। लेकिन जब मुखिया ने चावल की बोरी खुलवाई तो देखा सारे कंकड़ चावल के बीच ही मौजूद थे। मुखिया ने मोहन को समझाते हुए कहा कि भगवान भी हमारी मदद तभी तक करेंगे जब हम अपनी तरफ से मेहनत करते हैं। यह बात समझाते हुए मुखिया ने फसल का ज़्यादा धन सोहन को दे दिया। इसके बाद से मोहन भी सोहन के साथ खेत में मन लगाकर मेहनत करने लगा। इस बार इनके खेत में और भी ज़्यादा अच्छी फसल हुई। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि हमें कभी भी पूरी तरह से भगवान के भरोसे पर नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि भगवान भी हमारी सहायता तब करते हैं जब हम अपनी तरफ से मेहनत करते हैं।